शादाब, जिस तरीके से अब ये केजरीवाल जो पूर्व मुख्यमंत्री आम आदमी पार्टी के, उनके शीश महल में जो है बहुत कीमती चीज़ें निकल रही हैं, लाखों लाखों की, किस तरह देख रहे हैं?
देखिए
बीजेपी इसको प्रमुखता से उठा रही है, कांग्रेस क्या इस मुद्दे को उठाएगी?
देखिए, बिल्कुल कांग्रेस लगातार दो साल से इस मुद्दे को उठा रही है और दो साल से क्या, कांग्रेस पहले दिन से जब से आम आदमी पार्टी आई है, जब से इस आम आदमी पार्टी के ख़िलाफ़ ये बता रही है, लोगों को ये जता रही है कि ये झूठ के लोग हैं, झूठ बोलते हैं, झूठ के अलावा ये कुछ नहीं करते। देखिए, मैं आज के सिलसिले से पहले आपको इनके झूठ की जो चीज़ें हैं वो मैं थोड़ा शुरू से बताना चाहता हूँ। पूर्व जो हमारे मुख्यमंत्री हैं केजरीवाल साहब, कि जब ये रामलीला मैदान में बैठे थे तो आपने देखा होगा कि इन्होंने झूठ की शुरुआत करी, कांग्रेस पार्टी पे झूठे झूठे इल्ज़ाम लगाए करप्शन के और शीला दीक्षित जी पे करप्शन के इल्ज़ाम लगाए, लेकिन आज तक उस पे एक भी चार्जशीट दा, दाखिल नहीं कर पाए क्योंकि इन्होंने सिर्फ झूठ बोला था। और वहाँ पर इन्होंने ये कहा था कि हम कभी भी राजनीति में नहीं आएंगे, हम राजनीति करने के लिए नहीं आए, हम जनता के लिए, हम आम आदमी हैं, आम आदमी की तरह आवाज़ उठा रहे हैं। उसके बाद उस झूठ का राज खुला और ये राजनीति में आए। जब राजनीति में ये आ गए तो इन्होंने इलेक्शन से पहले ये कहा कि हम अगर हमारी सरकार बनेगी तो हम वीआईपी कल्चर को ख़त्म करेंगे, हम वीआईपी कल्चर को फॉलो नहीं करेंगे, मैं गाड़ी नहीं लूँगा, मैं बंगला नहीं लूँगा। और जब ये फिर इनकी सरकार बन गई, उस सरकार के बाद आते ही इन्होंने जो है, आपको सबको मालूम है, इन्होंने बंगला भी लिया, वीआईपी कल्चर को भी इन्होंने और वीआईपी डबल वीआईपी बनाया और इन्होंने बंगले को जो है महल बना दिया, जिसको शीश महल के नाम से लोग जानते हैं। ये वो इंसान है जो शुरू से इन्होंने झूठ की राजनीति करी और दिल्ली के लोगों को बेवकूफ़ बनाया। आज ये बात है कि इनके शीश महल में से कम्बोर्ड भी जो है सोने का निकल रहा है,
ऐसा आरोप लगाया जा रहा है।
ऐसा आरोप लगाया जा रहा है और ये साबित भी हो जाएगा, आप देख लीजिएगा। और 50 लाख की कालीन है, डिनर सेट जो है चांदी का है। तो ये वो आम आदमी है जो ये कहता था कि मैं वीआईपी कल्चर को ख़त्म कर दूंगा, मैं राजनीति में नहीं आऊँगा, मैं बंगला नहीं लूँगा। उस आदमी के घर में से लाखों और करोड़ों रुपए का चीज़ें निकल रही हैं जो आज तक ये पहले चीफ मिनिस्टर होंगे अगर ये इल्ज़ाम साबित हो जाते हैं, जिनके घर से सोने का कम्बोर्ड निकलता है, 50 लाख की कालीन निकलती है, चांदी का डिनर सेट निकलता है। तो पूरी तरह से अब इनका जो मुकुट है झूठ का वो ख़त्म हो चुका है और सबके सामने इनकी असल असल चीज़ आ गई है कि इन्होंने सिर्फ झूठ, करप्शन और सिर्फ धोखा दिया है दिल्ली की जनता को।
तो प्रमुखता से तो लेकिन बीजेपी उठा रही है ना इस मुद्दे को, कांग्रेस तो कहीं नजर ही नहीं आ रही इस मुद्दे पे।
देखिए, बीजेपी ने तो आज या कल में ये मुद्दा उठाया है, आज या कल बीजेपी वाले, क्योंकि चुनाव में एक महीना रह गया है, लेकिन कांग्रेस पार्टी तो लगातार कह रही है, वह यहाँ कांग्रेस पार्टी तो ये भी कहती है कि ये जो है बीजेपी की बी पार्टी है।
हम्म। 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 हम्म।
हम लोग तो ये कहते हैं ना कि
लेकिन कांग्रेस पार्टी के नेता जो आम आदमी पार्टी में जा रहे हैं, बड़े-बड़े कद्दावर नेता जो हैं।
देखिए वो तो वो तो, तो आप जानते हैं, मैंने आपसे पहले भी कहा था कि लोग ज़ाती मुफाद के लिए अपने अपने फैसले लेते हैं और ज़ाती मुफाद आज नज़र भी आ गया। जैसे आम आदमी पार्टी की आज मैंने सुना है लिस्ट आई है, तो वो तो अपने ज़ाती मुफाद के लिए उन्होंने करा।
हम्म।
जनता से अगर मतलब होता, जनता ने उन्हें जो जिताया था वो किसी और सोच के जिताया था, जनता ने उन्हें जिताया था। अगर सामने वाले कैंडिडेट की ज़मानत जब्त हुई थी तो वो इसलिए हुई थी जो केजरीवाल साहब ने मरकज़ पे बयान दिया, केजरीवाल साहब ने जो दिल्ली में दंगे के मसले में जिनका रोल रहा, उस पे वहाँ की जनता ने उनको वोट करा था उस भरोसे के साथ, और वो जनता उन्हें जवाब भी दे देगी। चलिए, उन्होंने अपना ज़ाती मुफाद देखा और उन्हें टिकट मिल गया, लेकिन जनता उन्हें बहुत बेहतरी से इस विधानसभा के चुनाव में, क्योंकि ये जनता के साथ धोखा है, पार्टी के साथ तो धोखा धोखा है, लेकिन ये जनता के साथ भी धोखा है।
कांग्रेस क्या कर रही है? आपकी पार्टी तो क्या मेहनत ही करते रहेगी क्या कांग्रेस?
कांग्रेस मेहनत कर रही है, हम ज़मीनी मेहनत कर रहे हैं। देखिए देखिए हम लोग इस तरह की राज हम इस तरह की राजनीति नहीं कर सकते कि हम धर्म की राजनीति करें, हम जो है धर्म के एक दूसरे को आपस में लड़वाएं।
वो मेहनत रंग कब लाएगी?
हम डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, हम काम की बात कर रहे हैं, हम दिल्ली के मुद्दे उठा रहे हैं। न्याय यात्रा के ज़रिए हम लोगों को ये दिखा रहे हैं कि कितनी परेशानियां हैं दिल्ली में, आज सड़कें नहीं हैं, पानी नहीं है, सारी चीज़ें कितनी परेशान है। लोग बीस हज़ार लीटर का पानी का वादा करा था, जो दो भी वो दो बूंद या तीन बूंद पानी आ रहा है, उसमें भी गंदगी और स्मेल आ रही है। तो हम उन मुद्दों की बात कर रहे हैं और हमें पूरा यकीन है कि जिस तरह से हम मेहनत कर रहे हैं दिल्ली में, कहीं ना कहीं इंशाल्लाह जल विधानसभा के चुनाव में हमारा अच्छा रिजल्ट आएगा और कांग्रेस पार्टी जो है दिल्ली में सरकार बनाएगी। एक बार फिर से दिल्ली की जनता डेवलपमेंट को वोट करेगी, ना कि धर्म को वोट करेगी और ना किसी झूठे इंसान को वोट करेगी।
आपको प्रवक्ता बनाया गया है कांग्रेस पार्टी से प्रदेश के तौर पर, आपकी पार्टी कब ऐलान कर रही है अपने कैंडिडेट का?
जी। देखिए, मैं आपको बताऊं, हाँ जल्दी इस बारे में जो हमारे सीनियर लीडर्स हैं उनकी आपस में मीटिंग चल रही है।
कब लिस्ट जारी होगी?
और आपको जैसे पता है कि कांग्रेस पार्टी एकदम से डिक्लेयर नहीं करती है, बहुत सोच समझ के सबसे सबसे मिलजुल के सबका राय मशवरा लेकर चीज़ें सामने आती हैं। तो जैसे भी कांग्रेस पार्टी के जो सीनियर लीडर्स हैं वो जो फैसला करेंगे, जो लिस्ट जारी करेंगे, जिस विधानसभा से लिस्ट कैंडिडेट को चुनेंगे, हम उनके साथ खड़े हैं। हम डोर टू डोर जाके मेहनत कर रहे हैं और जब भी मेहनत करेंगे। और मैं, अगर मुझे कांग्रेस पार्टी ने ये जिम्मेदारी दी है, मुझे स्पोक्स पर्सन बनाया है दिल्ली का, तो मैं जितना हो सकता है सच की आवाज़ बनूंगा। पार्टी हमारी विचारधारा, राहुल जी की जो विचारधारा है, उसको लोगों के सामने लाने की कोशिश करूंगा और ये कोशिश करूंगा कि लोगों तक सच पहुंचे, चाहे उसके लिए मुझे कुछ भी बोलना पड़े, लेकिन सच बोल।
माइनॉरिटी डिपार्टमेंट से हैं आप।
जी जी।
क्या लग रहा है कि कितने जो है माइनॉरिटी के लोगों को टिकट मिलने की उम्मीद है?
देखिए माइनॉरिटी डिपार्टमेंट्स देखिए माइनॉरिटी डिपार्टमेंट से अगर जो इस लायक होगा, जो विधानसभा चुनाव लड़ सकता होगा, जो मेहनत कर रहा होगा, हम उसका ला, हमारे चेयरमैन साहब, हमारे उप जो है शाहनवाज शेख साहब जो कि हमारे इंचार्ज हैं, हम पार्टी मेन कांग्रेस पार्टी में प्रदेश अध्यक्ष हमारे देवेंद्र यादव जी हैं, उन तक हम लिस्ट पहुंचाएंगे।
इसके लिए क्या आपका रहेगा दबाव? हम्म। हम्म। हम्म।
और जितनी हम कोशिश कर सकते हैं, जो देखिए मेरा मानना ये है कि जो लायक है उसको टिकट मिलना चाहिए, चाहे वो किसी भी जगह से हो। तो अगर डिपार्टमेंट से हमारे जो लोग कोशिश कर रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, अगर वो उस लायक होंगे तो पार्टी के हमारे ईमानदारी से फैसला करते हैं, उन्हें टिकट ज़रूर मिलेगा, उन्हें किसी सिफारिश की ज़रूरत ही नहीं है।